हेलो बच्चों, हेलो एवरीवन। तो आज की जो क्लास है इसमें हम लोग एक सेट देखने वाले हैं DI का, जिसमें डेटा जो दिया गया है वो लाइन ग्राफ फॉर्म में है। और डेटा क्या है, अगेन जैसा कि आपको पता है किसी भी DI सेट को सॉल्व करने से पहले इट इज रियली इंपॉर्टेंट कि हम डेटा को सही से समझें, है ना। अब जैसे कि डेटा क्या दिया हुआ है, लिखा है प्रॉफिट इन लैक्स, मतलब लाख रुपए में प्रॉफिट दिया हुआ है और तीन कंपनी है, उनके नाम ए, बी और सी है। तो प्रॉफिट है लाख में। अब इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं ताकि अब वैसे भी आई थिंक दिख ही रहा होगा, फिर भी थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं, राइट। चलिए देखते हैं, hold on a second. Yes बच्चों, तो दिया क्या गया है, प्रॉफिट, प्रॉफिट इन लैक्स हमें दिया हुआ है। कम, अब डिफरेंट ईयर्स हैं 2009, 10, 11, 12, 13, 14, ठीक है। तो अल्टीमेटली कितने साल का डेटा दिया हुआ है, डेटा दिया हुआ है 6 साल का। अब उसमें कंपनी ए के लिए ब्लू वाली लाइन है, बी के लिए ऑरेंज वाली लाइन है, सी के लिए ब्लैक वाली लाइन है, राइट। तो अगर ऑब्जर्वेशन, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में देखा था ना, ऑब्जर्वेशन हम अप्लाई कर सकते हैं। अगर ऑब्जर्वेशन की बात करी जाए तो सबसे पहली जो है कि ए का अगर यहीं पे पूछा जाए कि सारे ईयर्स को कंबाइन करके प्रॉफिट सबसे ज्यादा किसका है, तो सी के लिए जो ब्लैक लाइन है, अगर सारे ईयर्स को कंबाइन करके प्रॉफिट सबसे ज्यादा किसका है, किस कंपनी का है, तो यही तो है ऊपर ऊपर, राइट। तो सी का सबसे ज्यादा प्रॉफिट है, डन। और उससे कम किसका है, सेकेंड नंबर पे बी है जो मिडिल में वैल्यूज है, राइट ना। ये बाय द वे ये दोनों का 8 लाख रुपए दोनों का है, ये 8 लिखा हुआ है, ठीक है। उससे कम बी और सबसे कम सी, सॉरी सबसे कम ए, ए जो है उसका प्रॉफिट जो ब्लू लाइन है वो सबसे कम है। और किसी भी कंपनी के लिए प्रॉफिट का जो फॉर्मूला होता है, किसी भी कंपनी के लिए प्रॉफिट का फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है, उस कंपनी की इनकम, या इसे हम ये भी बोलते हैं जितना इन्होंने रेवेन्यू जनरेट किया, ठीक है, माइनस उस कंपनी का जितना खर्चा हुआ, मतलब एक्सपेंडिचर। तो किसी भी कंपनी का प्रॉफिट कितना हुआ, वो हुआ इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, डन। और ये सारी की सारी वैल्यू लाखों में है, लाख रुपए में, ये 11 लाख, 13 लाख, 9 लाख, 8 लाख, 11 लाख और 12 लाख एंड सो ऑन। तो एक बार अब हमने डेटा समझ लिया, डेटा समझ लिया, अब क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, फटाफट से क्वेश्चंस को देखते हैं। जैसे कि पहला सवाल है, पहले सवाल में क्या लिखा है, profit earned by company A in year 2010।
Was approximately what percentage of the total total profit by all the companies in that year. तो कंपनी ए का जो प्रॉफिट है ना 2010 का, वो कितना परसेंटेज है इन तीनों कंपनी के profit, total profit same year, मतलब 2010 का। अच्छा, ये चीज कैलकुलेट करना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है, तो बहुत ही सिंपल है। कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैसे कैलकुलेट करेंगे वो चीज, ए का प्रॉफिट सन 2010 में कितना है 5.5, ये कितना परसेंटेज है टोटल प्रॉफिट उस साल, तो हम इन तीनों को जोड़ देंगे, है ना। 13 में 7 जोड़ा, वैल्यू कितनी आई 20, 20, उसमें 5 जोड़ा 25, और 0.5 और 0.5 और जोड़ दिया, मतलब कितना बना 26 बना, राइट, 26। तो 5.5 जो है वो 26 का कितना परसेंटेज है, अल्टीमेटली हमें ये चीज कैलकुलेट करनी है, राइट। आपको पता है 26 दूनी 52 होता है, तो 20% से हल्का सा अधिक होगा अप्रोक्सीमेशन। मैंने क्या देखा, मैंने बेसिकली ये देखा कि पॉइंट से अगर मैं ये जीरो हटा दूँ, 26 दूनी 52 होता है, तो ये 2 से अधिक आ रहा है हल्का सा, और उसे 10 से गुणा करेंगे तो हमारी वैल्यू 20 से थोड़ी सी ज्यादा आनी चाहिए अप्रोक्सीमेशन से, डन। और अगर आपको थोड़ा और ज्यादा एक्यूरेटली देखना है तो हम देख सकते हैं कैसे। हमने इधर सबसे पहले हमने क्या किया, पांच से सॉरी दो से कैंसिल कर दिया, ये 5 आ गया, ये आ गया 13। 55 को 5 से गुणा किया, वैल्यू बनी 275 बटे 13%, भाग देते हैं, 13 दूनी 26, बचा एक 15 बना, फिर क्या हुआ 13 एकम 13, बचा 2, तो पॉइंट लगाया 20 बन गया, फिर से 13 एकम 13, राइट, बचा 7, अब एक जीरो बढ़ाया 70 बना, और 13 13 पंचे पैंसठ, तो लगभग इसके आसपास आ रहा है अगर आप पूरा डिवाइड करोगे। मेरा कहने का मतलब हमें पूरा डिवाइड करने की आवश्यकता ही नहीं है, राइट। हमने जैसे ही देखा 26 का दुगना 52 होता है, हमारे पास 55 है, तो इसका मतलब क्या हुआ डबल से थोड़ा ज्यादा, और उसमें 10 से गुणा करना है तो 20% से थोड़ा सा ज्यादा, राइट। तो 21-22% के आसपास होगा आंसर। हमें 21% दिख गया, यही हमने मार्क कर दिया। तो वही चीज है, जैसे IBPS RRB का पेपर आने वाला है, उसके बाद में IBPS Clerk भी है, फिर SBI Clerk भी आएगा। तो अल्टीमेटली होता क्या है कि जो DI में जो हम कैलकुलेशन करते हैं वही है कि हम शॉर्ट बनाने की कोशिश करते हैं, और DI में शॉर्ट बनाने के अप्रोचेस शॉर्ट हम कैसे बनाते हैं फटाफट, मतलब हम स्पीड से कैसे सॉल्व करते हैं, टू बी फ्रैंक स्पीड से कैसे सॉल्व करते हैं, इसके अलग-अलग टेक्निक होती हैं। पहला जो मैंने बताया आपको कि कई बार तो हम ऑब्जर्वेशन से सॉल्व कर सकते हैं, जैसा लास्ट क्लास में जो मारुति कंपनी के सेल्स वाला जो था उसमें हमने देखा भी था, है ना, तो ऑब्जर्वेशन से हम सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा जो है कि हम अननेसेसरी कैलकुलेशन ना करें, राइट। समटाइम्स केवल रेशियो से ही सॉल्व हो जाता है, एक्चुअल वैल्यू की हमें आवश्यकता पड़ती ही नहीं है। और तीसरी जो चीज है वो होती है अप्रोक्सीमेशन का इस्तेमाल किया जाए, अप्रोक्सीमेशन का इस्तेमाल किया जाए और इस, इससे फटाफट सॉल्व किया जाए। डन। अब बाकी इसके अलावा जो भी चीजें होती हैं वो इन्हीं का कुछ, इन्हीं में से किसी एक का पार्ट हो जाती हैं, राइट। तो इन अ सेंस अगर स्पीड मेंटेन करनी है तो जहां पे भी हम ये सारी चीजें अप्लाई कर सकते हैं वहां अप्लाई करेंगे। तो इसमें मैं चाहूं तो चौथा और लिख सकता हूं कि हम समटाइम क्या करते हैं, ऑप्शन बेसिस भी जाते हैं, हम ऑप्शन से चेक करते हैं कि कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है। लेकिन ऑप्शन बेसिस जो है ना बच्चों वो ज्यादा रिलेवेंट होता है मेंस में, वो ज्यादा रिलेवेंट होता है मेंस में, क्योंकि मेंस में जो DI के सवाल आते हैं स्पेशली अरिथमेटिक बेस्ड DI के, उसमें क्या होता है कि काफी लंबी लंबी कैलकुलेशन हो जाती है, कई बार क्वाड्रेटिक बन रही होती है, कई बार अजीब अजीब इक्वेशन, बड़ा लंबा पड़ेगा। लेकिन अगर हम ऑप्शन बेसिस का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शंस को चेक करते हैं, तो उससे काफी इजीली हो जाते हैं, ठीक है। तो मेनली ये तरीके हैं स्पीड बढ़ाने के, और ऑफकोर्स आपकी कैलकुलेशन स्पीड अच्छी होनी चाहिए और दिमाग में इंफॉर्मेशन रिटेन कर सको। डन। ये दो चीजें और वो तो है ही, उसके अलावा जो वेज हैं वो ये है। डन। चलिए, और एक और चीज याद रखना कि जब भी हम स्पीड या टाइम बचाने के बारे में सोच रहे हैं तब हमें कभी भी सेट को पढ़ते और समझते समय या सवाल को पढ़ते और समझते समय टाइम बचाने की आदत नहीं होनी चाहिए। उससे क्या होता है, सवाल कह कुछ और रहा होता है, हम समझ कुछ और लेते हैं, या डेटा कुछ और दिया हुआ है, हमने कुछ और समझ लिया, उसमें टाइम मत बचाइए। अब आप आराम से समय लीजिए, और प्री में तो वैसे भी बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड डेटा आता है, तो आराम से समय लीजिए, डेटा समझिए, फिर उसके बाद जब आप सॉल्व करोगे ना तो फटाफट से होंगे। Only thing is approximation, observation या रेशियो, इन सब चीजों का इस्तेमाल करें, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। Question number one already done, हमने इसमें अप्रोक्सीमेशन लगाया। क्वेश्चन नंबर टू जो है, if the income of company A in year 2013 हमें इतनी दे रखी है, तो what was its expenditure in that year. By the way, इस सेट की शुरुआत में ही मैंने आपको क्या बताया था, किसी भी कंपनी का जब हम प्रॉफिट निकालते हैं तो प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। तो अगर हमें एक्सपेंडिचर निकालना है तो इनकम में से प्रॉफिट घटा देंगे, इसको उठा के उधर ले जाओ और एक्सपेंडिचर को लेफ्ट हैंड साइड पे। तो हम ये बोल सकते हैं एक्सपेंडिचर जो होगा वो इनकम माइनस प्रॉफिट होगा, राइट।
अब एक और चीज याद रखना, ये जो भी वैल्यूज हैं, जो लाभ या दे रखा है वो सब लाख में है, है ना। तो सवाल पे हम वापस से गए क्वेश्चन नंबर टू पे, इनकम दे रखी है। सबसे पहली जो चीज है एक्सपेंडिचर जो होगा, एक्सपेंडिचर क्या होगा? एक्सपेंडिचर होगा इनकम में से हम क्या घटा देंगे, ऐसे ही एक्सपेंडिचर निकलेगा, राइट। तो इनकम दे रखी है कंपनी ए की सन 2013 में। अब इसको हमने क्या लिखा, इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आ गई, वैल्यू आ गई तेईस लाख चौवन हजार तीन सौ रुपए, है ना। अब इसमें से प्रॉफिट घटा देते हैं, एक्सपेंडिचर आ जाएगा। सन 2013 में कंपनी ए का प्रॉफिट कितना था, पांच लाख रुपए। ये सारी वैल्यू लाखों में है, आप यहां से जस्ट पांच मत हटाना, पांच लाख घटाने हैं। तो इसमें से जब हमने पांच लाख घटा दिए, पांच लाख का मतलब पांच के बाद में पांच जीरो, तो तेईस में से पांच घटाया अठारह लाख, बाकी सब तो ऐसे ही आ गया, अठारह लाख चौवन हजार तीन सौ। यही आंसर है, अठारह लाख चौवन हजार तीन सौ। तो अब अगर देखा जाए तो यहां तो कहीं मैच नहीं कर रहा है, नन ऑफ these mark कर देते हैं, नन ऑफ these mark कर देते हैं। क्लियर है ना सभी को? एक बार देख लीजिएगा, सन 2013 में ए डन, ठीक है, यस। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। अगला जो सवाल है, what was the approximate average, average profit earned by C in all the given years together. मतलब बेसिकली सारे ईयर्स का सी का हमें एवरेज निकालना है, निकाल लेते हैं। एवरेज कैसे निकालेंगे? पांच संख्याएं हैं, तेरह ग्यारह, इन सबको ऐड करके पांच से भाग दे देते हैं, यही ना। तो ग्यारह में तेरह जोड़ा वैल्यू आई चौबीस, उसमें नौ जोड़ा तैतीस, तैतीस में आठ जोड़ा, ये आठ जो है वो बी और सी दोनों का प्रॉफिट है, ठीक है। तो उसमें क्योंकि सेम पॉइंट पे पहुंच रहे हैं ना, तो उसमें आठ जोड़ा जब हमने वैल्यू आई इक्यावन, दोबारा से मैं कर रहा हूं, नौ आठ सत्रह तेरह तीस ग्यारह इकतालीस, इकतालीस पहुंचे, सॉरी इकतालीस पहुंचे, चौबीस तैतीस इकतालीस, इकतालीस में ग्यारह जोड़ा बावन, बावन में बारह जोड़ा तो वैल्यू आ गई चौसठ, वैल्यू बनी सिक्सटी फोर। अब इसको हम भाग देंगे किससे, छह से, क्योंकि छह साल का डेटा है ना। तो जब हम भाग देंगे दस बार तो पूरा चला गया, फिर चार बटे छह, इसका मतलब होता है दो बटे तीन, है ना, उसका मतलब पॉइंट सिक्स सिक्स, इतने लाख आ गया। तो नियरेस्ट वैल्यू जो बनी हमारे पास में ऑप्शन नंबर ई मार्क कर देते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ई मार्क कर देते हैं, हो गया।
एवरेज निकालना था हमें सी के लिए। अगला जो सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर, ये क्या है? What is the percentage decrease, मतलब परसेंटेज में कितने की कमी आई है किसके, कंपनी ए के लाभ में सन 2013 में over the previous year. Previous year का मतलब है पिछले साल की तुलना में, पिछले साल की तुलना मतलब सन 2012 की तुलना में 13 में कितने की कमी आई है। तो 12 में प्रॉफिट था 7 लाख, 13 में प्रॉफिट है 5 लाख। आफ्टर ऑल बात किसकी हो रही है, कंपनी ए की। तो 7 से 5 आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि जो वैल्यू है वो 2 लाख से घटी है। तो परसेंटेज में कितने की कमी आई है, तो 2 कितना परसेंटेज होता है 7 का। तो आप चाहो तो या तो इंटू हंड्रेड परसेंट करके ये कैलकुलेशन कर लो, या वैसे ही हमें एक चीज तो पता है ना कि एक बटे सात होता है चौदह दशमलव दो आठ परसेंट, राइट। क्या हो रहा है यहां, कोई आंसर ही मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, इग्नोर द आंसर ऑप्शंस। तो दो बटे सात बन जाएगा उसका डबल, इसका डबल, तो वैल्यू आ जाएगी अट्ठाईस दशमलव पांच छह परसेंट के आसपास। यही हमारा आंसर होगा। I think answer option में है कुछ mistake. Percentage decrease in the profit of company A in year 2013 from the previous year. तो मतलब 2012 से 13 परसेंटेज डिक्रीज कितनी आई, वो आई दो बटे सात, दो ओवर सात, वैल्यू इतने होती है, राइट। तो 26.56 लिख लो या 20, सॉरी, 28.56 लिख लो या 28.57% लिख लो, ठीक है, वो चीज है, डन। अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लिखा है average, average profit of these companies. हमारे पास तीन कंपनी है, उनका एवरेज वो किस ऑर्डर में लिख सकते हैं, ये तो हम बहुत पहले कर चुके हैं ना। टोटल में हमारा जो कंपैरिजन था, टोटल में हमारा जो कंपैरिजन था वो क्या था, ए सबसे नीचे, ब्लू कलर सबसे नीचे है ना, बी उसके बाद मिडिल में, राइट, और सी सबसे बड़ा। तो एवरेज में भी तो यही रिलेशन होगा, एवरेज में भी तो यही रिलेशन होगा, राइट। अब जरा देख लेते हैं क्या ये कहीं आंसर ऑप्शन में दिया है, ए सबसे कम और सी सबसे ज्यादा, ये रहा option number C, done. C का एवरेज प्रॉफिट सबसे ज्यादा होगा, बी का मिडिल में, ए का सबसे कम, दैट्स इट। देखा कितना आसान सेट है।
राइट। तो आई होप ये सेट आप सभी लोग को समझ में आया। तो अब कीप इन माइंड कि IBPS RRB का जो पेपर आने वाला है या उसके बाद में आईबी, IBPS Clerk का जो पेपर आने वाला है, प्री लेवल पे बड़े आसान आसान सेट होते हैं। उसमें वही हम कई बार ऑब्जर्वेशन स्किल से, कई बार रेशियो वगैरह से कैलकुलेशन अवॉइड करके या ऑप्शन बेसिस या अप्रोक्सीमेशन से क्वेश्चंस को हम काफी ज्यादा इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर बच्चों मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, and, uh, do subscribe this channel ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो, ठीक है। तो see you in the next class, practice करते रहिए, have a great day, bye bye.